हेलो अब्रिबन नमस्कार गौर्मेट जब की तैयारी कर रहे हैं सभी साथियों का हमारे चैनल जीत की पार चाला पर एक बार फिर से स्वागत हैं साथियों काफी लोग काफी दिनों से इंतजार कर रहे थे इस्टाफ नर्स बरती के विज्ञापन का और साथि साथ में पर्मानेट इस्टाफ नर्स के लिए जो काफी दिनों से इंतजार आप सभी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशकवरी के काफी अच्छी विकेंसी पर्मानेट इस्टाफ नर्स की आ चुकी है साथियों हम आपको बता थी कि उत्रपदेश University of Medical Sciences सेफ़ाई एटावा द्वारा स्टाफ नर्स की पर्मानेंट बढ़ती के लिए विज्ञापन निकाला गया है तो ओफिसल वेबसाइट पर यह विज्ञापन जारी हो चुका है साथियो GNM और BSC Nursing Students के लिए काफी अच्छा अफसर है यह और काफी लोगों का CHO में सेलेक्शन हो चुका है जो के contextual पोश्ट है लेकिन उसमें जिन लोगों का नहीं हुआ ता उनके लिए और अच्छा मौका है पर्मानेट जॉब पाने का तो साथियो इस वीडियो में इस भरती से सम्बंदित कुल पदों के जानकारी साथी साथ Education Qualification साथी साथ exam pattern के बारे में detail में बात करेंगे तो वीडियो को end तक देखी उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और साथी अगर आप चैनल पर नए हैं तो किरपे हमारी चैनल को सब्सक्राइब पलने साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करके All Notification ट्रेप को सलेट करने जिससे कि गौर्मेंट जॉब से Related महतपूर जानकारी आपको मिल सके आए वीडियो में अब आगए बढ़ते हैं साथी उत्तरपदेश University of Medical Sciences सेफ़र इटावा द्वारा पर्मानेट स्टाफ नर्थ की भरती के लिए Common Illigibility Test यानी CET 2022-23 का आयूजन किया जा रहा है और जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं इसके लिए Online आविदन मागे गए हैं जो भी योग के पात्रभ्यरती हैं और हम आपको बता दें कि Online Computer Based Common Illigibility Test होगा यानी CBT और ये जो स्टाफ नर्स का पद है वो लेवल 7 में पे मैट्रिक्स रुपीज 44,900 से लेकर 1,42,400 रुपीज का जो पे मैट्रिक्स है साथ हो आई अब बात करते हैं ये Common Illigibility Test में शामिल होने के लिए और इस पत से संबंदे जो अनिवार योगता हैं उसके बारे में तो हम आपको बता दें कि इस भरती में शामिल होने के लिए आपके पास Indian Nursing Council या State Nursing Council से मानने तप्राप University अत्वा संस्तान से B.Sc. Honors Nursing या B.Sc. Nursing के डिगरी होनी चाहिए अत्वा आपके पास B.Sc. Post Certificate या Post Basic B.Sc. Nursing के डिगरी होनी चाहिए और दूसरा आपको इसके साथ में Indian Nursing Council या State Nursing Council में Registration होना चाहिए आए बात करते हैं GNM Candidates के लिए तो साथ ही हम आपको बता दें कि Indian Nursing Council से मानने तप्राप्त किसी संस्तान या Board या Council से आपके पास GNM का डिप्लोमा होना चाहिए तो यानि कि GNM वाली Candidates भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ उनको इंडियन Nursing Council या State Nursing Council में Registration होना चाहिए और साथ ही साथ में इसमें एक एक्स्ट्रा जो Experience मागया गया है जो GNM Candidates ने उनके लिए तो हम आपको बता दें कि इस भरती के लिए GNM वाली Candidates को GNM का जो डिप्लोमा है वो करने के बाद में दो साल का Experience मागया है Minimum 50 Bedded Hospital में जो Hospital Registered होना चाहिए जो District Medical Authority द्वारा आए बात करते हैं इस भरती के लिए Age Limit क्या मांगी गई है तो साथ हम आपको बता दें कि Candidates के जो IOC मावनी चाहिए वो 18-40 वर्स के बीच होनी चाहिए यानि कि Minimum Age है 18-year और Maximum है 40-year और साथ ही साथ में जो Date है Age Calculation की वो 1 January 2023 को है और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के कुछ विसिस जो SC, ST या OBC Candidates हैं उनके लिए कुछ IOC माँ में छूट भी दी गई है और साथ ही साथ में हम आपको बता दें कि जो Government Job में हैं उनके लिए भी कुछ विसिस छूटे आई सीमा में तो आप डेटिल देख सकते हैं आई अब बात करते हैं Number of Viquencies तो यानि कि कुल पदों के बारे में तो साथ ही आपको बता दें कि पर्मानेट जोब हैं और बहुत अच्छे जो संस्थान हैं सेफई टावा में उसमें ये आपको सेवा करने का अफसर मिल रहा है और टोटल पोश्ट हैं इसमें 220 यानि 220 इसमें से हम आपको बता दें कि से के लिए 46 हैं से के लिए 4 हैं और OVC के लिए 60 सीट हैं और EWS के लिए 22 और अन्रिजब्ड यानि जन्रेल के लिए 88 पद हैं इसमें साथी जात इसमें दिव्यांग एक्स सर्विसमेन और फ्रीडम फाइटर्स के डिपेंडेंट्स को 36 आर्चण भी दिया गया है आए अब बात करते हैं एप्लिकेशन फीस की तो साथी हम आपको बता दें कि इसमें जो एप्लिकेशन फीस जो ऑनलाइन आविदन किया जाना है उसके लिए अन्रिजब्ड कैटिकरी के लिए जो टोटल फीस है वो है 360 रुपे इसमें फीस जो है रुपीस 2000 और GST 360 रुपे कि आविदन शुलक है और OBC और EWS की बात करें तो इसमें भी सेम है 2000 रुपे फी और 360 GST कुल मिला कि 2360 रुपे टोटल फी और SC और ST के इंडिट्स के लिए बात करें तो इसमें 1200 रुपे जो फी है आविदन शुलक और 377 GST है 216 रुपे तो कुल जो कुल हुआ टोटल जो 14 1416 रुपे वो आविदन फी है टोटल तो इस तरह हम देखें कि यह आविदन जो फी है वो आपको भी ऑनलाइन सब्मिट करनी है और जो ऑनलाइन कॉमन इलिजिबल्टी टेस्ट होगा उसकी डेट बाद में एनॉंस की जाएगी आईए अब बात करते हैं एक्जाम के पैट एक्जाम होगा ओनलाइन होगा और इसमें जो तीन घंटे का यह आपका टेस्ट होगा यानि 180 मिनिट का और इसमें 200 MCQ यानि मुल्टीपल चॉइस क्वेस्टन पूछे जाएंगे जो 600 मार्क्स के होंगे टोटल और इसमें इंगलिस और हिंदी दोनों लेंग्वेज में यह इंगलिस जनल नॉलेज और करेंट अफियर से होंगे और साथ ही साथ में रीजनिंग और मैथमेटिक्स के क्वेस्टन भी इसमें आएंगे जो 30 क्वेस्टन होगे उसमें से तो इस तरह देखे जाए तो ज्यादा पार्ट जो होगा वह आपके नर्सिंग सब्जक्ट से ही ह होगा आए अब बात करते हैं निगेटिक मार्किंग की तो साथ ही इस एक्जाम में निगेटिव मार्किंग लागो होगी जो 1y3 का रिश्यू है और साथ ही साथ में आपको बता दें मिनिमाम क्वालिफिकेशन मार्क्स ओप दा कॉमन एजिवर टेस्ट जो होगा वह 50% और EWS और OBC के लिए और 45% SC और SD के लिए आए फ्रेंट्स अब बात करते हैं सिलेवस की तो हम आपको बता दें कि इंडियन नर्सिंग काउंसिल त्वारा जो सिलेवस है वही इसमें पूछा जाएगा और जो आपकी एसेंसल क्वालिफिकेशन है जी एनम और साथ ही BSE नर्सिं हैं topics जो हम से question पूछी जाएगे तो हमाग एक बार detail में बता देते हैं कि कौन-कौन से question पूछी जाएगे वो कितने marks के हैं तो आए ये देखते हैं सबसे पहले number one पर हो general English तो इसमें 10 questions होंगे और उसका जो marks होंगे वो 30 होंगे और दूसरे number पर जनरल नॉलेज और करेंट है फिर इसमें भी 10 question पूछी जाएंगे जो 30 marks के होंगे और फिर 30 नंबर पर reasoning mathematics इसमें 10 question पूछी जाएंगे जो 30 नंबर के होंगे 4 नंबर पर anatomy physiology microbiology और biochemistry इसके 15 question होंगे जो 45 marks के होंगे और 5 नंबर पर देखें psychology और sociology जो 15 जो question पूछी जाएंगे और 45 marks के होंगे इसके बास 6 नंबर पर community health nursing जिसमें 15 question और 45 marks होंगे 7 नंबर पर देखें तो child health nursing इसमें 15 question 45 marks होंगे और 8 नमबर पर देखें, nutrition, health education and communication skill की बात करें तो इसमें 15 question पूछे जाएंगे, जो 45 इसके marks होंगे और 9 नमबर पर देखें, तो medical, surgical nursing इससे 15 question पूछे जाएंगे जो 45 marks के होंगे, 10 नमबर पर देखें, तो mental health nursing होगी जो 15 question पूछे जाएंगे, 45 marks के होंगे, इसी तरह 11 नमबर पर आप देखें, तो midwifery and gynecological nursing जिसमें 15 question पूछे जाएंगे, जो 45 marks के होंगे, और साथी साथ 12 नमबर पर देखें, तो nursing education, research and aesthetics की बात करें, तो 15 question जिसके 45 marks होंगे और इसमें इसी तरह 13 नमबर पर जो topic है, वो professional trends, nursing, administrative and ward management इसके 15 question होंगे, जो 45 marks के होंगे, और last match 14 नमबर पर, यानि 14 नमबर पर जो topic है, वो है fundamentals of nursing and first aid, जो 20 question पूछे जाएंगे इसमें से, और जो 60 marks के होगा, इस प्रकार हमने देखा कि इस common eligibility test में, कुल total question 200 पूछे जाएंगे, और जो कुल total marks होंगे, वो 600 आज़ बात करते हैं, important dates की, तो आपको बताते हैं, online application की date है, जो 20 जनवरी 2030 से start हो चुकी है, और last date है, 9 फरवरी 2030 और UPUMS के जो website है, online application, submit करने की, वो है www.upums.ac.in तो जल्दी से जल्दी आप अपना form submit कर दीजे, साथ ही हम उम्मिद करते हैं, कि आपको ये वीडियो पसंद आए होगे, तो वीडियो अच्छा लगा हो, तो कि प्रेसे like करें, share करें, comment करें, और साथ ही साथ हमारे चैन को subscribe करना, और साथ ही bell icon को press करना, बिल्कुल न भूल करें, क्योंकि इसी तरह, government jobs related, महतपूर अपडेट और तैयारी सम्मधित वीडियो आपको उपलप्त कराए जाते हैं, thank you so much